साथियों नमस्कार। तो साथियों, चौलाई से तो आप सभी लोग परिचित होंगे, जिसे उत्तराखंड के अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नामों से जाना जाता है। किसी क्षेत्र में इसे चौलाई, किसी में मारसा और कहीं कहीं पर रामदाना भी कहा जाता है। आपके क्षेत्र में इसे क्या कहा जाता है तो आप भी कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। और चौलाई और मारसा अगर अलग अलग वनस्पति हैं तो इसके बारे में भी आप एक बार जरूर बताएंगे। और इसी chaulai k laddu आपने कभी ना कभी जरूर खाए होंगे। बावजूद इसके जिस chaulai k laddu को पर्वतीय क्षेत्रों में ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, उसी चौलाई से बनने वाले laddu को संयुक्त राष्ट्र संघ ने अपनी रेसिपी बुक में स्थान दिया है। यानी कि चौलाई से बनने वाले laddu का स्वाद अब दुनिया भर के लोग ले सकेंगे। आपको बता दें कि पिछले हफ्ते संयुक्त राष्ट्र संघ की ही एक संस्था खाद्य एवं कृषि संगठन यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और माउंटेन पार्टनरशिप की ओर से एक रेसिपी बुक प्रकाशित की गई है। इसमें दुनिया भर के पर्वतीय इलाकों के 30 पारंपरिक और पौष्टिक व्यंजनों की रेसिपी को शामिल किया गया है। और उत्तराखंड के लिए भी यह मौका खास हो जाता है कि इस रेसिपी बुक में chaulai k laddu को भी स्थान मिला है। आपको बता दें कि बुक को प्रकाशित करने से पहले पिछले वर्ष 11 दिसंबर 2019 को अंतर्राष्ट्रीय माउंटेन डे के मौके पर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और माउंटेन पार्टनरशिप द्वारा एक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें दुनिया भर के पर्वतीय इलाकों के पारंपरिक और पौष्टिक व्यंजन की रेसिपी को आमंत्रित किया गया था। इसमें 70 देशों की 70 रेसिपी शामिल हुई थी, जिसमें निर्णायकों ने 30 व्यंजन की रेसिपी का चयन किया। इस प्रतियोगिता में almora के चौखुटिया मासी क्षेत्र स्थित इनहेयर संस्था के चिन्मय शाह ने chaulai k laddu की रेसिपी भेजी थी, जो निर्णायकों को खूब पसंद आई। आपको बता दें कि 76 पेज की इस बुक में प्रत्येक व्यंजन की रेसिपी के साथ साथ उसके पौष्टिक तत्वों के बारे में भी बताया गया है। साथ ही रेसिपी भेजने वाले का नाम भी इस बुक में दर्ज है। आइए दोस्तों, अब एग्जाम के लिहाज से भी कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर चर्चा कर लेते हैं। तो साथियों, सबसे पहले हम चौलाई का साइंटिफिक नेम जान लेते हैं। तो इसका वानस्पतिक नाम है एमारैंथस क्रुएंटस। इसका सेवन शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद है और यह प्रोटीन, आयरन और कैल्शियम का अच्छा स्रोत है। इसके अलावा दोस्तों, पहले दो संगठनों का नाम आया था, तो अब इनकी भी डिटेल हम ले लेते हैं। तो पहला संगठन था आपका संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि United Nations. यह संगठन अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानवाधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को 50 देशों के हस्ताक्षर के साथ हुई थी और प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है और वर्तमान में इसके 193 सदस्य राष्ट्र हैं, जिसमें 5 स्थायी देश हैं। इनमें आपका अमेरिका, फ्रांस, रूस, चीन और यूनाइटेड किंगडम सम्मिलित है। और आधिकारिक भाषाओं की संख्या 6 है, जिसमें अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रूसी और स्पेनिश भाषा सम्मिलित हैं। और इसके वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं। इसके अलावा दोस्तों, दूसरा संगठन था आपका FAO यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी भी डिटेल हम जल्दी से ले लेते हैं। तो दोस्तों, इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को क्यूबेक शहर कनाडा में हुई थी। उस समय इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में था, लेकिन 1951 में इसे इटली की राजधानी रोम में स्थानांतरित कर दिया गया। वर्तमान में इसके 197 सदस्य देश हैं और इसके वर्तमान अध्यक्ष चुडोंग्यू है। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि यह संगठन करता क्या है, तो साथियों यह संगठन कृषि उत्पादन, वानिकी और कृषि विपणन संबंधी शोध कार्य करता है और साथ ही यह खाद्य और कृषि संबंधी ज्ञान और जानकारियों का आदान प्रदान करने का मंच भी है। तो साथियों ये थी आपकी उत्तराखंड की उस रेसिपी और उससे जुड़े सभी पहलुओं के बारे में संपूर्ण जानकारी जिसे FAO की रेसिपी बुक में सम्मिलित किया गया है। इस पर आपका क्या सोचना है तो आप भी अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में हमसे जरूर साझा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।